ओके हम लोग Likha Youth Association साइड से है। मेरा नाम लिखा तरम, कन्वेनर यूथ एसोसिएशन का, लिखा का। ये लिखा चादा, general secretary youth, Likha Youth Association, और ये है लिखा मासी, फाइनेंस सेक्रेटरी हम लोग का Likha Youth Association का। हम लोग का आने का मकसद ये था कि हमारा एक बहन का साथ में रेप हुआ है, फिजिकल असल्ट हुआ है, मिस्टर तोको राजेश। उन्होंने हमारा छोटा बहन का साथ में, जो कि हार्डली 15 इयर्स है, क्लास 9 में पढ़ाई कर रहा था, उसका साथ में ज़बरदस्ती किया है, रेप किया है, असल्ट किया है, जिसका कारण बहन जो डीप शॉक में, ट्रॉमा में जाके अभी तक ट्रॉमा से बाहर नहीं निकल पाया है। उनको दीद से यहाँ ट्रिम्स में रिफ़र किया, ट्रिम्स से फिर बाहर स्टेट रिफ़र किया। तो इसीलिए हम लोग मीडिया का फ्रंट में आप सबसे जस्टिस मांगने आया है कि ये पुलिस प्रशासन को भी आप लोग का थ्रू से प्रेशर करके और पुलिस प्रशासन को भी हम लोग का डायरेक्ट अपील है कि आप लोग तोको राजेश को जल्द से जल्द अरेस्ट कीजिए, इसके बाद जो अप्रोप्रिएट सेक्शन है उसमें बुक कीजिए, इसका एग्जाम्पलरी पनिशमेंट देना है। हमारा ट्राइबल सोसाइटी में शायद ये रेयर ऑफ the rarest चीज़ है, ऐसा हमारा कभी होता नहीं है, हुआ नहीं है। तो इसलिए हम लोग उसको आप लोग का थ्रू से राजेश को अरेस्ट करना है, पुलिस अपना काम प्रॉपरली करना है, जल्दी करना है, डिले नहीं करना है। और उसके साथ में एक और अपील है, होल हमारा जो सोसाइटीज़ है, not only societies, every individual से हमारा रिक्वेस्ट है कि आप लोग सब इसमें राजेश को कंडेम कीजिए, ये एक्ट को कंडेम कीजिए। और अगर उसका बारे में कहीं पता चलता है, आउट ऑफ स्टेट होने से भी, कोई हमारा भाई बहन होने से भी, आप लोग राजेश को पकड़ने में हेल्प कीजिए। और एक है हमारा राजेश का अगर कोई उसका दोस्त है, कोई पीयर ग्रुप है, कोई फैमिली है, अगर वो राजेश को शेल्टर दे रहा है या उसको छुपने में मदद कर रहा है, तो वो भी आगे अपना लीगल कंसिक्वेंस फेस करने के लिए रेडी रहिए, क्योंकि हम लोग वहाँ तक जाएगा। आज आप छुप सकता है, कल परसों नहीं छुप पाएगा। हम लोग उसका घर तक आपको लीगल कंसिक्वेंस के लिए हम लोग भेजेगा। और और हमारा इसलिए हम ये बोल रहे हैं क्योंकि एक आदमी आज का दिन में इतना एडवांस टेक्नोलॉजी पुलिस से इतना दिन तक छुप के नहीं रह सकता है अकेला। इसका मतलब कोई उसका साथ दे रहा है। यो जो साथ दे रहा है वो आप फैमिली मेम्बर्स हो सकता है, आप दोस्त हो सकता है, आपका भाई हो सकता है, लेकिन आप लोग काइंडली इसको साथ में दीजिए, राजेश को अरेस्ट कराइए, जस्टिस दिलाने में हम लोग का मदद कीजिए।
रेप कहाँ और कौन सा जगह में हुआ है?
रेप जो है दीद हमारा लोअर सुबनसिरी डिस्ट्रिक्ट के अंदर आता है, वहाँ पे सेकेंडरी स्कूल है। तो सेकेंडरी स्कूल में ये आ, हमारा बहन जो क्लास 9 में, सिंस उसका घर वहाँ पे नहीं है, उसका घर वहाँ से गांव का अंदर है, तो वहाँ में वो रेंटेड हाउस में, रेंटेड रूम में रहता था। वहाँ पे रात 12 बजे और 3 बजे का बीच में, रात 12 बजे से मॉर्निंग 3 AM का बीच में 21 में ये राजेश जो रूम में आके तोड़ फोड़ करके, ज़बरदस्ती करके, ज़बरदस्ती बहन का साथ में ये आ, गलत काम किया है।
तो ये
आपको कब खबर मिला इस चीज़ के बारे में आपको?
इस चीज़ का बारे में हम लोग को प्रॉपर खबर जो हम लोग को थर्टी को मिला, लेकिन उससे पहले आ, मैं पहले भी बोला, ये फैमिली जो है जहाँ से इमीडिएट बिलोंग करता है, ये इतना अच्छा से एजुकेटेड भी नहीं है, इतना अच्छा से आपका बाहर का भी पता नहीं है, सब गांव का है, इसका जितना पेरेंट्स है, तो उसका वजह से इन लोगों ने वहाँ पे उसको बीमार सोच के मेडिकल में लाया। तो जब हम लोग को पता चला, वो ट्रिम से डॉक्टर जब बोला कि इसके साथ में कुछ गलत हुआ है, फिजिकली असल्ट हुआ है, सेक्सुअल असल्ट हुआ है, इसके बाद हम लोगों को ये पता चला धीरे धीरे करके। और उसमें भी इतना मेंबर्स नहीं है कि वो लोग, कोई लोग मेडिकल में जाएगा, कोई लोग पुलिस स्टेशन जाएगा, तो उन लोगों ने फर्स्ट प्रायोरिटी मेडिकल में दिया। तो उसी चलते थोड़ा सा एफआईआर में डिले हो गया। इसके बाद जैसे ही एफआईआर में एफआईआर रजिस्टर किया तो फिर बाद में पता चला कि केस इतना, केस भी रजिस्टर नहीं हुआ दो दिन तक। तो इसके बाद हम लोगों को खबर मिला और जैसे हम लोगों को खबर मिला, थर्टी को मिला, हम लोगों ने स्विफ्टली तभी से एक्शन में आके हम लोग यहाँ तक आज पहुँचे हैं।
स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन का क्या रिस्पॉन्स है?
वहाँ तक अभी तक हम लोग स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन तक हम लोग गया नहीं। हम लोग अभी आ, जो आ, पुलिस है और हम लोग का फर्स्ट प्रायोरिटी हम लोग बहन ठीक होना है, इसके बाद में विद that Rajesh का अरेस्ट होना है, वहाँ तक ही अभी हम लोग जो करना है करना है।
तो ये केस को लेके आप लोग चाइल्ड वेलफेयर में भी गया होगा शायद से?
चाइल्ड वेलफेयर का ऑलरेडी उन लोगों को शायद मेडिकल का थ्रू से पता चला है और वो अभी भी इन्वॉल्व है इसमें ऑलरेडी, वो भी शायद अपना बेस्ट वो लोग दे रहा है इसमें।
तो जो क्रिमिनल जो काम किया है, गंदगी काम किया है, उन लोगों का जो रिश्तेदार है उन लोगों से कुछ मुआवजा मिला है क्या माइनर को ट्रीटमेंट के लिए?
जी नहीं, ऐसा कुछ नहीं है और हम लोग उसके लिए एक्सपेक्ट भी नहीं करता है। यही मुआवजा चीज़ से ही हम लोग को इसको यही एक कारण है। आजकल का हम लोग का समाज में बहुत सा इंसिडेंट होता होगा जहाँ पे आप कुछ कर लेता है, इसके बाद मुआवजा के लिए आप ऑफर करता है। और सुनने में आया ऐसा कुछ कुछ इंसिडेंट बच्चे के साथ में होने के बाद में बाद में कंप्रोमाइज़ करा देता है कि चलो हो गया तो आप उसको शादी कर लो, ये कर लो। तो ये सब चीज़ को बिल्कुल सोसाइटी में गलत है। अगर उसका फैमिली आज का अभी का डेट में मुआवजा देना चाहेगा तो भी हमारा साइड से हम लोग को उसका कोई ज़रूरत नहीं है मुआवजा का, वो हम लोग फैमिली का साइड से कोई ज़रूरत है, लेकिन गवर्नमेंट का साइड से जो गवर्नमेंट का फैसिलिटी है एज ए सिटीजनशिप हम लोग उसको अवेल करने में हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है।
पुलिस का तरफ से किस तरह का सहयोग मिल रहा है ये केस में?
पुलिस का तरफ से हम लोग बार बार अपील कर रहे हैं आप लोग कल्प्रिट को जल्दी अरेस्ट कीजिए। तो पुलिस बोल रहा है कि वो लोग अपना बेस्ट दे रहा है, लेकिन हम लोग को रिजल्ट दिखाई नहीं दे रहा है। इसलिए हम लोग आज प्रेस में आके आप लोग का ही मदद सीख करना है। आप लोग भी पुलिस को आप लोग का साइड से भी प्रेशर कर दीजिए, एडमिनिस्ट्रेशन को, हमारा जो पब्लिक है उसको प्रेशर कर दीजिए, जो हमारा गवर्नमेंट है और जितना रिस्पॉन्सिबल हमारा ऑर्गेनाइजेशन है, स्टूडेंट यूनियन है, आईसू है, आंसू है, आपसू है, सभी से हमारा अपील है आप लोग का थ्रू से आप लोग सब आगे आए और इसमें जस्टिस दिलाने में मदद कीजिए।
जो क्रिमिनल है, जो जिसने ये काम किया है, उन लोगों के फैमिली मेम्बर्स को आपने बात किया है क्या इस चीज़ के बारे में किया कि कहाँ छुपा है वो?
देखिए, उसका जो पेरेंट है, इमीडिएट है, उन लोगों तक हम लोग ने अभी तक बात किया नहीं है जाके, क्योंकि आपको पता है ये इतना गलत चीज़ हुआ है। तो as a parent, as a family member अगर हम लोग वहाँ जाएगा तो इमोशन को कंट्रोल भी नहीं कर सकता है समटाइम्स, तो उसमें हम लोग कहीं गलत ना हो जाए, लीगली लीगली करने का उसमें रास्ता में हम लोग कहीं कुछ इलीगल काम ना हो जाए, इसलिए अभी तक हम लोग प्रैक्टिकली उसका माँ पिताजी का पास गया नहीं है, लेकिन उसका जो एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर्स है, हम लोग सभी को हम लोग रिक्वेस्ट किया हुआ है, जाके हमारा एसोसिएशन का साइड से भी हम लोग जाके रिक्वेस्ट किया हुआ है कि अगर आप लोगों को पता है तो काइंडली सरेंडर कीजिए, इसको बिल्कुल मत छुपाइए। ये हम लोग का रिपीटेडली रिक्वेस्ट है।
ये केस जो कौन सा पुलिस स्टेशन में रजिस्टर्ड है?
ये ज़ीरो वुमेन पुलिस स्टेशन में रजिस्टर्ड है केस।